वो भगवान और जंता माप नहीं करेगा कुछ बहाद समाज उनको माप नहीं करेगा अब उनकी मर्जी पार्टी बनाए चाहे जो बनाए अब जंता कितना उनके साथ हो तो आने वाला बक्ती बताएगा ना हम लोग पार्टी के गैडलाइन पे चलते हैं और अस्टिय जैस ज नहीं नमस्कार मैं हूं फरेतपस और आप देख रहें एक न्यूस 24 इस वक्त हम जंता डल यूनाइटेट कार्याले में मौजूद है आप देख सकते हैं यहां पे जो जंता डल यूनाइटेट के जो मेंबर्स है सदसी है मौजूद है तो चलिए इनसे हम बात करते और जान पार्टी का बडिश्ट नेता हूं आध्यात्मिक बेखते हूं समाज से भी हूं और मैं वो पिंदर्ख भाई से करना चाहते हैं कि जिनोंने नितियस कुमार जो सम्मानित किया भाई के तरह एक छोटा भाई के तरह ब्योहार किये और पार्टी में लाने के लिए बात उनको लाया गया उन्होंने जो हमारे समाज पर जो कीचर उछला है वो भगवान और जनता माप नहीं करेगा कुसवाद समाज उनको माप नहीं करेगा जिनको जो गार्मा देके आगे बढ़ाने का काम किया वह ब्यक्ति समाज ही नहीं देश के ऐसे ब्यक्तियों के हाथ में समानत चमात उन्हें माप नहीं करेगा और आने वाला भविस में वो खुद ही डगड़ा का बयन हो जाएगे यह भी मैं कह रहा हूं कि जहां से वो लोग सभा चुनाओ का सपना देख रहे हैं वो भी उनका सपना अधूरा रह जाएगा और विदान सभा में कहते हैं कि बीजेपी को मुख मंतरी का चेड़ा देखना चाहते हैं या बढ़ना चाहते हैं उनका सपना अधूरा रह जाएगा यह भी हार की धरती है यह अधात्मिकों का धरती है रिशी मुहर्चों का ब्यार है ऐसे ब्यक्तियों को भी हार की जनता माप नहीं करेगी आने वाला सुनाओ जब लो साथ 20 बर्श से पार्टी के लिए पसीना नहीं दिया ब्यक्तिय अपना स्वारसिद करने के लिए आये थे और स्वारसिद नहीं हुआ तो छले गए इसके लिए ने ऐसे थोड़ा भी नथिकता होता तो हमारी सचाई कहीं गरीबी की बात हो रही है कहीं अमिरी के बात हो रहा है तो नितिश कुमार का मसिया है वो तो लगतार बोल रहे थे कि जो जैदू है लगतार कमजोर हो रहे हैं लेकिन नितीश कुमार जो उनसे बात करने के लिए तैयारी नहीं थे एक दाब गलत बोल रहे हैं मानिये जब दिल्ली थे तो नितीश कुमार जी ने उन्हों आगरा किया कि तुम बिहार में आयो और बिहार में हमसे बारता क्या समस्या है हमना समाधान करेंगे कि दिल्ली में पत्रकारता और बीजेपी के उनके समाधार में आगे पीछे घूम र वह आने वाला समय बताएगा कि उपिंदर कुस्वाह भीहार में क्या बनते हैं क्या उनका लाय थे क्या खो गया उस समय बताएगा अब तो वह नया पाटी बना ली है तो क्या इससे जद्यू को कोई फर्क पड़ेगा क्या फर्क नहीं पड़ना है उनके पार्टी से कोई यह समाज करने काम कर रहा है लेकिन वोट जो पाटी से अलग हो गया यह कोई भोट नहीं बता है जाति पर नहीं मिलता है नितीच के साथ जो पाटियां है फीर वह एक जूठ है और यह सबो का नेता है कपूरी थाकुर्ट जैसे वेगती के रूप में विहार में जाने वाला जब विहार का चीफ-प्मूनिस्टर हो सकते हैं जब इनकी लव कुश्वाइदा करन बिलकुल एक जूट है कहीं अच्छा वोत नयाड़ और पार्फंट बना लिया कई उनुकों कोई फाइडा होगा की नहीं वाला कोई फायदा नहीं उनके पार्टी बनाने से अपना सीट भी अपना दांसे चुनाव लड़ेंगे वह भी सीट नहीं निकलना असभा है वह तो पहले कहते हैं कि नितिश कुमार जी उनके गुरू है ठीक है उनके साथ लड़ रहे थे बिजेपी के अगेंस्ट अब वह देखा जा रहा है कि आप तो नितिश कुमार के अगेंस लड़ेंगे और सीएम बनने के लिए वह जो कार्य करेंगे एक दम उनका सीएम बनेंगे समाधवाद के गोद में बटेंगे सीएम बनेंगे यहां समाधवादी लोग एक जूटोनिक फेर से पुना जब जब धरती पर कश् अपना हम लोग देख रहे हैं अच्छा यह बताइए क्या वाकई में दो हज़ाद पचीस में तेजश्वी आदम सीएम बनेंगे क्योंकि लानंग सिन तो साफ इंकार कर रहे हैं लेकिन मुख्यमंदरी नितिश कुमार घोसना कर चुके हम आप से जानना चाहिए यह हम लान से कोई दिकत नहीं है अगर जनता आने वाला भविस्ट दुहजार पचीस के चुनाओं में जनता जिसको समर्थन करेगा वही बिहार का मुख्यमंति बनेगा ठीक है बाकी लोगों से भी जानते हैं चलिए हमारे साथ पंकन सिंग है इन से हम बात करते हैं यह बताइए उप पीछे भी सिस्ट थे फिर बनके आये थे अब उनकी मर्जिय पाटी बनाया चाहे जो बनाये अब जनता कितना उनके साथ हो तो आने वाला बक्त ही बताएगा ना है नहीं अभी माहगडवन्दन की सरकार है बढ़िया तरीके से चल रही और 25 तारीकों माहगडवन्दन का कोशी परमंडल में मिटिंग भी होने जा रहा है आप जैसा कि बोल रहे हैं बहुत बढ़िया तरीके से चल रही है लिकि यहां पर आप देखिए कि ललन सिंग का पाइडलान पर चलते हैं उपर इंद्र कुष्वाहा नया पार्टी बना लिए तो यहां उनको कोई फाइदा होगा आपन्दर कुष्वाजी upon । बनाने से चनता अधल उनогодンダ mother community पर कोई फार्क नहीं परनाओ क्षाया उसे कोई नुक्षान होने वाले वाले ना कुछ है मानीय मुखवंत्री जी के साथ सारे कुषवाया है इस पर कोई साथ इफेक्ट नहीं परने वाला त्तेज discuss आपको कुछ चाहते थे कि वो सीम बने उनकी आकांच्छा है कि हम ही सीम बने पहले भी वह गोष्णा करवाते चलते चलते थे आवाज उठाते चलते थे कि बिहार का सीम कैसा हो उपेंदर कुछ वाज ऐसा हो तो जनता चाहेगी तम ना पाटी आपका दो विधान सा बाद जीत करके नहीं आ सकता है सीम को खवाब दखते हैं या तो मिर्ग तरीष्णा है उनके लिए अत्यजास्वी जादिव का जहां तक सवाल है माने मुखमंत्री जी निरने लिए हैं जो निरने लेंगे वह पाटी को सर्वधार होगा सब को उसको सम्मान करेगा ऐसा कोई बात नहीं है जैसा अभी हमारे सामने 24 के लड़ाई है 24 में हमारा जो निरने हुआ मानिये निता नितिश कुमार जी का उस पर सब लोग हम मागट बंदन एक साथे लड़ करके बाजपा को पचारने का काम करेंगे यहीं मैरा निरने यह पाटी का तो आपने देखा इस वक्त हम झाल